आपका एक नंबर सवाल है, सांप के जहर का रंग कैसा होता है? आपका ओप्सन है, A. पीला रंग, B. लाल रंग, C. काला रंग, D. हरा रंग आपका सही जवाब होगा, A. पीला रंग, आपका दो नंबर सवाल है, किस देश के प्रधान मंत्री को शपत लेते ही फांसी देने के सजा सुनाई गई थी? आपका ओप्सन है, A. भारत देश, B. जापान देश, C. नेपाल देश, D. पाकिस्तान देश, आपका सही जवाब होगा, C. नेपाल देश, आपका तीन नंबर सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है जो पैदा होते ही उड़ने लगता है? आपका ओप्सन है, A. उल्लू, B. कौवा, C. मोर, D. चमगादड, आपका सही जवाब होगा, D. चमगादड, आपका चार नंबर सवाल है, किस देश के लोग A.C. का इस्तमाल सबसे ज्यादा करता है? आपका ओप्सन है, A. भारत, B. अमेरिका, C. मालदीव, D. आइसलेंड, आपका सही जवाब होगा, B. अमेरिका, आपका पांच नंबर सवाल है, हॉलिक्स किस देश की कमपनी है, आपका ओप्सन है, A. रूस देश, B. साओधी अरब देश, C. अमेरिका देश की, D. श्रीलंका देश, आपका सही जवाब होगा, C. अमेरिका देश की, रोजाना ऐसे ही विडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन ओन कर दीजिए, आपका छै नंबर सवाल है, सूर्य के सबसे निकट कौन सा ग्रह है, आपका ओप्सन है, A. बुद्ध ग्रह, B. मंगल ग्रह, C. शुक्र ग्रह, D. व्रिहस्पती ग्रह, आपका सही जवाब होगा A. बुद्ध ग्रह, आपका साथ नंबर सवाल है, क्या चांद पर बारिश होती है, आपका ओप्सन है, A. हाँ होती है, B. नहीं होती है, C. पांच साल में एक बार होती है, D. इनमें से कोई नहीं, आपका सही जवाब होगा B. नहीं होती है, आपका आठ नंबर सवाल है, भारत का कौन सा शहर पानी से डूबा हुआ है, आपका ओप्सन है, A. शी नगर, B. मुंबई, C. काशी, D. द्वारिका नगरी, आपका सही जवाब होगा D. द्वारिका नगरी, आपका नौ नंबर सवाल है, सोयाबीन में कौन सा विटामिन पाया जाता है, आपका ओप्सन है, A. विटामिन C, B. विटामिन D, C. विटामिन K, D. विटामिन A. आपका सही जवाब होगा C. विटामिन K, आपका दस नंबर सवाल है, कौन सा जिव चार साल तक सोता रहता है? आपका ओप्सन है, A. घोंगा, B. कच्छुआ, C. साम, D. जोक आपका सही जवाब होगा एक घोंगा. रोजाना ऐसे ही विडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन ओन कर दीजिए. आपका ग्यारा नंबर सवाल है, भारत के किस उद्योग में सबसे अधिक महिला कार्य करती है? आपका ओप्सन है, A. कौफी उद्योग में, B. सीमेंट उद्योग में, C. जुट उद्योग में, D. चाए उद्योग में, आपका सही जवाब होगा, D. चाए उद्योग में, आपका बारा नंबर सवाल है, देशी घी खाने से कौन सी बीमारी होती है? आपका ओप्सन है, A. कैंसर, B. शुगर, C. पत्री, D. दस्त. आपका सही जवाब होगा, D. दस्त. आपका तेरा नंबर सवाल है, एक महिला कितने बच्चों को जन्म दे सकती है? आपका ओप्सन है, A. दस बच्चों को, B. चालीस बच्चों को, C. तीस बच्चों को, D. पचास बच्चों को, आपका सही जवाब होगा, B. चालीस बच्चों को, आपका 14 नंबर सवाल है, हवाई जहाज बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? आपका ओप्सन है, A. यूरेनियम का, B. चान्दी का, C. एल्यूमीनियम, D. तामबे का, आपका सही जवाब होगा, C. एल्यूमीनियम, आपका 15 नंबर सवाल है, किस शासक को तीन बार दफनाया गया था? आपका ओप्सन है, A. अकबर को, B. बाबर को, C. हुमान्यू को, D. शाहजहा को, आपका सही जवाब होगा, B. बाबर को, रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन ओन कर दीजिए, आपका 16 नंबर सवाल है, एक मच्छर के मुँम में कितने दांद होते हैं? आपका ओप्सन है, A. बीस दांद, B. तीस दांद, C. बतीस दांद, D. सैंतालीस दांद, आपका सही जवाब होगा, D. सैंतालीस दांद, आपका 17 नंबर सवाल है, शरीर के किसंग में खून नहीं होता है, आपका ओप्सन है, A. हाथ में, B. कान में, C. कौनिया में, D. किड्नी में, आपका सही जवाब होगा, C. कौनिया में, आपका 18 नंबर सवाल है, गरीब का संतरा किसे कहते हैं? आपका ओप्सन है, A. आलू, B. टमाटर, C. कठल, D. अम्रूद, आपका सही जवाब होगा, B. टमाटर, आपका 19 नंबर सवाल है, सफेद सेप कहां पाया जाता है? आपका ओप्सन है, A. भारत, B. चीन, C. जापान, D. अमेरिका, आपका सही जवाब होगा, C. जापान, अगले सवाल आपके लिए आप सभी लोग इसका जवाब कॉमेंट बोक्स में जरूर बताएं आपका सवाल है, श्री राम जी भगवान जी को कितने वर्ष का वनवास मिला था? आपका ओप्सन है, A. अठारा वर्ष, B. पंदरह वर्ष, C. चौदह वर्ष, D. चौबीस वर्ष, आपका सही जवाब क्या होगा कॉमेंट बोक्स में जरूर बताएं, आप सभी लोग विडियो को लाइक कर दिजिए, अपने दोस्तों के साथ शेर कर दिजिए, और ऐसे ही मज़ेदार विडियो देखने के लिए चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकोन उन कर दिजिए.